Hello dear students, welcome again to my YouTube channel. Dear students, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ने बोर्ड परीक्षा 2023 हेतु ब्लूप्रिंट जारी कर दिया है। आज का ये जो वीडियो है इसमें आप कक्षा 10 इंग्लिश का ब्लूप्रिंट देख सकते हो और इसके आंसर भी देख सकते हो। स्टूडेंट्स ध्यान रखिएगा, आगे आपकी जो वार्षिक परीक्षा होने वाली है उस परीक्षा के अंदर जो पेपर आएगा वो सेम इसी पैटर्न पे होगा। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस पेपर को अपन सोल्व भी करने वाले हैं स्टूडेंट्स। तो देखिए, आपका जो वार्षिक पेपर होगा इंग्लिश का वो 80 नंबर का होगा और आपको जो टाइम मिलेगा वो तीन घंटे पंद्रह मिनट मिलेगा। या आप देख सकते हो, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो या पीडीएफ डिस्क्रिप्शन के अंदर डाली जा रही है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। पहला देखिए, आपका जो सेक्शन होगा जो आपकी बोर्ड परीक्षा के अंदर मिलने वाला है वो सेम इसी तरह इसी पैटर्न पे होगा। सेक्शन ए जो होगा उसमें रीडिंग सेक्शन होगा। इस रीडिंग सेक्शन के अंदर पैसेज, अनसीन पैसेज पूछा जाएगा और अनसीन पैसेज पूछ करके नीचे क्वेश्चंस दिया होगा। क्वेश्चन जो होंगे उसमें मिले जुले क्वेश्चन होंगे, ऑब्जेक्टिव भी होंगे, डिस्क्रिप्टिव भी होंगे, वन वर्ड वाले भी होंगे। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हो, पहला क्वेश्चन है what is not an unusual to see these days. तो इसका जो आंसर होगा स्टूडेंट्स वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, बोथ ए एंड बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, वो came to our house to fix something. To fix something इसका जो आंसर होगा स्टूडेंट्स ऑप्शन नंबर ए होगा। कि इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, option number A, an electrician. अब आगे देखिए, what happened when the electrician went. Electrician जब चला गया क्या घटना घटी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है who was in the compartment. Compartment में यानी कि कौन था, कमरे में कौन थे। ये दोनों एक एक नंबर के पर्सन है। आपको डिस्क्रिप्टिव यानी कि है एकदम आसान है, आप इसके अंदर यानी कि देख करके पैसेज से यानी कि आपको ढूंढ करके ये लिख देना है, अलग से बिल्कुल नहीं पूछा है। अगर आप पैसेज पढ़ोगे तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा। अब उसके बाद देखिए स्टूडेंट, सेचल बैग का आपको सिमिलर वर्ड लिखना है। सेचल बैग का जो सिमिलर वर्ड होगा स्टूडेंट्स वो डफेल बैग होगा। क्या होगा, डफेल बैग होगा, जो कि तीसरे पैराग्राफ के अंदर आप देख सकते हो। सेचल बैग जिसका मीनिंग आपको जो लिखना है वो क्या लिखोगे, डफेल बैग यानी कि लिखोगे, जो कि यानी कि तीसरी लाइन के अंदर दे रखा है सेचल बैग आप। उसके बाद फॉर्मरली, फॉर्मली का मतलब प्रीवियसली, यहाँ पे क्या कर दोगे आप, प्रीवियसली आप कर दोगे, जो कि पैसेज के अंदर दे रखा है। अब दूसरा जो पैसेज होगा स्टूडेंट्स वो भी अनसीन पैसेज होगा, आप देख सकते हो अच्छे से। और उसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर देखिए, unfiltered frankness is recipe for, इसका क्या हो जाएगा, breaking relationship, option number A सही हो जाएगा। उसके बाद देखिए, hallmarks of growing maturity are, इसका जो ऑप्शन नंबर होगा option number C, both A and B होगा। उसके बाद देखिए, learning to put a filter between, इसमें जो ऑप्शन नंबर आएगा वो आएगा thought and spoken word is important like skill.
अब देखिए what can filter our minds, what is good to speak, when do we blurt our truths, what is good to speak true. ये जो सारे हैं स्टूडेंट्स छोटे छोटे क्वेश्चन है, सीधे सीधे आंसर है इसके, आप देख सकते हो इस पैसेज के अंदर आपको आंसर मिल जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन में डाउट लगे तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब अगला देखिए, राइट सिमिलर वर्ड लिखना है आपको रिजल्ट का। रिजल्ट का जो सिमिलर वर्ड इसमें दे रखा है वो दे रखा है आउटकम। क्या दे रखा है? आउटकम। उसके बाद देखिए राइट अपोजिट लिखना है आपको of the following from the passage helpful. Helpful का आपको यानी कि अपोजिट लिखना है। तो स्टूडेंट्स ये कमेंट में आप ज़रूर बताइए। बहुत ही शानदार सा सरल सा यानी कि अपोजिट पूछा है। हेल्पफुल यानी कि मदद करना, और जो नया मदद करता है उसको यानी कि क्या बोलते हैं उसका यानी कि आपको जवाब कमेंट बॉक्स में लिखना है। आप इससे ढूंढ करके यानी कि लिखना है। अब देखिए आगे रिजल्ट का कॉन्सिक्वेंस भी होता है, रिजल्ट का कॉन्सिक्वेंस और आउटकम। तो कॉन्सिक्वेंस इस पेपर में दे रखा है तो कॉन्सिक्वेंस करोगे। हेल्पफुल का आपको लिखना है, आपको अपोजिट। अब देखिए लेटर है, बहुत ही शानदार सा यानी कि लेटर है, आप अच्छे से कर सकते हो। ये जो लेटर है मेरे Telegram channel Sajid sir badet और मेरे चैनल पे यानी कि अपलोड किया हुआ है, देख सकते हो। अब इनसैनिटरी कंडीशन का इसका टेलीग्राम चैनल पे पीडीएफ है और साथ में जो चैनल है उसके ऊपर अपलोड किया हुआ है। अब देखिए इसके अंदर स्टोरी है, आप देख सकते हो, बहुत ही शानदार स्टोरी है। उसके बाद देखिए आपको विजुअल ऐड करना है इस पर, आप देख सकते हो इस चित्र को पहचानना है, ऑप्शन में माय फेवरेट टीचर पे लिखना है। अब सेक्शन सी देखिए स्टूडेंट्स ग्रामर का आपको करेक्ट फॉर्म लिखना है। जैसे I go to Jaipur yesterday, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वेंट हो जाएगा। दूसरे में क्या हो जाएगा, ही यूजुअली टेक्स आ जाएगा। तीसरे में we study in the school for three years, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, हैव बीन स्टडिंग आ जाएगा। द ट्रेन हेड लेफ्ट आ जाएगा। तो इस तरह से स्टूडेंट्स ये करेक्ट फॉर्म हो जाएगी। और ये उसके बाद इनडायरेक्ट स्पीच बहुत ही सरल सरल है। सेड को टोल्ड में बदलना है, दैट से जोड़ना है, आई को सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदल करके क्या करना है, सी रिस्पेक्टेड, अब यू को मी में बदलेंगे तो सी रिस्पेक्टेड हिम। तो इसी तरह से ये जो दूसरा है वो इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, आस्कड में बदलना है सेड को और इफ से जोड़ना है। ठीक है, तो आप आसानी से कर सकते हो। टू टू का यूज, बोथ हेड एंड का यूज बहुत सरल है। अगर फिर भी कोई ग्रामर वाले पोर्शन में आपको दिक्कत लगे तो आप पूछ सकते हो, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो स्टूडेंट इस तरह से आपका ये ग्रामर रहेगी, बहुत ही शानदार ग्रामर के क्वेश्चन दे रखे हैं, आप आसानी से कर सकते हो इनको। अब देखिए सेक्शन डी में टेक्स्ट बुक से पैसेज आएगा, आप देख सकते हो बहुत ही सरल सरल। Sweet bread is known as, known जाना जाता है बोल के रूप में। उसके बाद में lady of the house must prepare sandwich. अब देखिए बहुत ही शानदार प्रेजेंट्स का जो सेम एज वर्ड होगा वो इंट्रोड्यूस करना, शोर का जो अपोजिट होगा वो स्वीट हो जाएगा। बहुत सरल देखिए, the moon was coming up in the, अब यहाँ पे पहली लाइन में coming up in the east कितना शानदार है, पहली लाइन में दे रखा है। The stars were shining in the sky, तो ये देखिए कितना सरल। रेस्ट का यानी कि जो हो जाएगा यहाँ पे स्लीप करना, और डल का यानी जो अपोजिट होगा वो लाइट हो जाएगा। तो इस तरह से ये देखिए क्वेश्चन आंसर आ गए, अच्छे से आप देख सकते हो इन क्वेश्चन आंसर को आपके सामने है। उसके बाद देखिए एक्सप्लेनेशन करना, सत्रहवां क्वेश्चन ये भी क्वेश्चन के रूप में है। अब देखिए इसके आगे correct answer objective type question, आप देख सकते हो दो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है। उसके बाद उन्नीसवां और बीसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन के ऊपर है। तो स्टूडेंट इस तरह से ये आपका इंग्लिश का पेपर था, जिसको अपन ने मोस्टली जो सोल्व करना चाहिए था वो अपन ने सोल्व किया। फिर भी अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट लगे तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा, उस क्वेश्चन को भी मैं आपको सोल्व करवा दूँगा। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो स्टूडेंट्स ज़रूर शेयर कीजिएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल पे बने रहिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि नई वीडियो जैसे ही अपलोड की जाए तो सबसे पहले आपको उसका लिंक मिल सके। Thank you very much.